गाए भैंसों का भूसा चारा गंद ये खिलाते हैं हम अपने महमानों को और खुद भी खाते हैं आज मैं बात करूँगी वो पांच चीजों की जो हम रोज खा रहे हैं ये सोचके कि वो हेल्दी हैं लेकिन वो हमें बहुत सारी बिमारियां पैदा कर रहे हैं सबसे पहले तो है ये काले रंग का गोल्ड रिंक ये कցई इस किसी भी कमपणी का देखिए या तो इसमें शुगर बहुत जादा है दूसरे में डायेट कोả होता है जो कहने के लिए डायेट कोक है लेकिन वो पूरे श्री को खतम कर देता है डायेट कोक का अपने ब्लाडर क्रिपया इसको ना दे ना पिलाएं ना पिए उसके बाद हम पिलाते हैं जूस जिसको हम कहते हैं फ्रूट जूस अगर आप इस फ्रूट जूस में हर हर खाने के ऊपर नुट्रीशन के फैक्ट्स लिखे रहते हैं अगर आप इस नुट्रीशन फैक्ट्स को ध्यान से देखे इसमें इतने सारे chemicals हैं और fruit के नाम पे सिर्फ थोड़ी सी amount है तो creepy है इसकी जगा पे आप घर में जा तो कटा हुआ fruit दें अपने महमान को या फिर आप शर्बत बना सकती हैं जो घर में और वो आप पिला सकते हैं बट आप sure रहे हैं कि जिनको आप पिला रहे हैं उनका sugar का content ह है जो मीठे का content है वो limited होना चाहिए because जैसे जैसे आप sugar बढ़ाएंगी और वो exercise नहीं करते हैं आप मोटे हैं तो जैसे जैसे उनका वजन बढ़ेगा तो घुटनों में धर्थ और दूसरी बात है blood pressure, sugar, diabetes, instant diabetes का epidemic है और हर साल 2 क्रोड लोग मर जाते हैं heart attack से जिसका कारण diabetes और hypertension है फिर है हमारे यह हमारे बच्चे पैदा होते ही आजकल तो यह खाते हैं जैसे हो खाना शुरू होता है यह instant noodles है या फिर बजार की noodles है जो चौमेन के रूम पे famous है इन में कोई nutrition नहीं है यह मैदा है refined floor मैदा एक ऐसा जहर है जो PCOD का सबसे बड़ा कारण है मैदे की व दोलने के बाद इसमें कुछ नहीं है तो रबड है आप रबड खाना चाहेंगे बिल्कुल रबड है यह तो इसको क्रिपे बिल्कुल noodles को totally बंद कर दीजिए फिर हर घर में happy birthday में cake, burger, biscuit, kurkure, pat foods, chips यह सब खिलाए जाते हैं अब इनकी क्या problem है baked foods में एक तो पहले उसमें मै आइल है वह palm oil यूज हो रहा है जितनी भी चीज़े बन रही है खासकर यह bakery यह तले हुए समान में घर में तो हम फिर भी कहीं न कहीं सरसों का तेल और देशीगी यूज करते हैं लेकिन जो palm oil है उसमें 50% saturated oils है इंडिया सबसे बड़ एक्सपोर्टर है वह basically साबून बनाने के काम आता है वह तेल और वह हम खा रही है क्रीपे जब भी पैकेट उठाएं तो जरूर देखें के oil कौन सा है उसमें साफ साफ लिखा रहता है कि वह palm oil है palm oil बहुत बड़ा कारण है हमारी liver को damage करने का blood pressure का और sugar का इसके अलावा जो हम खाते हैं वह जो सबसे जरूरी पांचों चीज़ें पैक्ड फूर्ट जितने भी हम खाते हैं जो पांचों चीज़ें हमने बोलनी थी एक दो तीन चार और पांच यह हमने खाना हम अपने सारे relatives या अपने guests को खिलाते हैं और इसकी वज़े से blood pressure, sugar, diabetes, PCOD, घुटने खराब, hips खराब, यह सारे इन वज़े से शरीर को आप एक गाड़ी समझेए गाड़ी में अगर पेट्रोल की गाड़ी है उसमें हम पेट्रोल की जगापे पानी डाल देंगे तो वो गाड़ी बैठ जाएगी ऐसे शरीर में हम जो खाना खाते हैं अगर वो खाना ऐसा है जो हमारे खाने की nutrition को खतम करता ह इसमें कोई nutrition नहीं इस खाने में ना इसमें कोई अच्छा vitamin है ना कोई mineral है सिरफ नमक, मैदा, sugar, oil जो सिरफ हमारे heart की vessels में जाके deposit हो जाता है और इसलिए यह हमें damage करता है तो खान पान में यह चीज़ है तो आज ही अपने बच्चों को ना दीजिए ना खुद खाईए ना मेहमानों को खिलाइए इसकी जगापे आप नीमबू पानी ले सकते हैं, छाच ले सकते हैं, fresh fruits लीजिए, juices की जगापे कोशिश करिए कि fruit कटा हुआ खाएं तांकि आपके अंदर फाइबर जाएगा उतनी आपको cancer से वो फाइबर आपको बचाएगा, यह चोटी सी जो पान चीज़े हैं अगर आज अपने diet से बाहर करेंगे तो आप healthy रहेंगे, doctor के court, doctor के stethoscope और हस्पतालों के चकर से बच जाएगे